हेलो, नमस्ते जी सभी को, वेलकम बैक एवरीवन। और आज मैं किस उधेड़बुन में लग रही हूँ देख लीजिए आप। सबकी समस्या, सर्दियों के कपड़े रखने हैं, बैग चाहिए। और मेरा ये बैग था जो फट गया है, तो इसका मैं क्या करती हूँ पूरा वीडियो देखिए, आपको पता चल जाएगा कि मैं आज क्या करने वाली हूँ। तो बने रहिए वीडियो में लास्ट तक।
हाय, देखो लड्डू गोपाल के कपड़े उठा कर रखने हैं मेरे को, कितने सारे हो रहे हैं। और मैं सोच रही हूँ इनके लिए एक अलग बैग बनाऊँ, क्योंकि जो मेरे पास बैग है वो ज़्यादा बड़े हैं, उनमें ही ना रखूँगी तो वो खाली रह जाएगा, फिर कुछ और रखना पड़ेगा इसमें। और ये इस तरह के बैग में मैंने रख रखे थे दो में, इनकी पन्नी देखो ये पूरी फट गई है। ये पिछले साल ही नया लगाया था, तो अब की बार मैं सोच रही हूँ कि इसके लिए एक लड्डू गोपाल के कपड़ों के लिए ही एक बैग बना दूँ, जब ही रखूँगी। अगर ऐसे सोचूं ना कि अभी किसी पन्नी में रख देती हूँ फिर बाद में बनाऊँ तो बाद में नहीं बनेगा, तो मैं सोच रही हूँ पहले बैग बना लूँ और बैग में बनाऊंगी इससे। ये देखो ये कपड़ा है, ये पर्दे का कपड़ा है, मतलब पर्दे थे ऐसे बाहर गेट पे लगे हुए हैं, तो वो छोटे थे पर्दे, तो एक पर्दा काट के, नहीं दो पर्दे काट के तो उस, उनमें जोड़ लगाया था नीचे, तो उसका ये टुकड़ा बचा हुआ है, दो टुकड़े बचे हुए हैं। ये ये काफ़ी मोटा है, इसमें अस्तर लगाने की भी ज़रूरत नहीं है। तो ये बहुत ही आसान विधि से हम आज बैग बनाने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, कटिंग कर लेते हैं पहले इसकी, देखते हैं कैसे कैसे बनाना है। कपड़े तो रख देती हूँ इधर में सारे उठा के एक साइड, फिर बैग बन जाएगा उसके बाद रखेंगे। अभी हम देख लेते हैं इस कपड़े को। और इस कपड़े में से मैं कटिंग नहीं कर रही हूँ, मतलब जितना ये है टुकड़ा आप देख सकते हैं, ये एक टुकड़ा है, कितना बताऊँ मैं आपको, लगभग 28 इंच तो लंबाई है इसकी इस तरह, और चौड़ाई इसकी है 46 इंच, मतलब ऐसे ये डबल है ना, तो इससे 46 इंच है। काफ़ी अच्छा बैग बन जाएगा इसमें से। ऐसे ऐसे इस पर हम चैन लगा लेंगे, ये किनारे को इस तरह करते हुए चैन लगा लेंगे और इधर भी ऐसे चैन लगा लेंगे। तो ये मैं चैन इस पर, मतलब पहले इस तरफ इसको सिल लूँगी, या तो आप ऐसे सिल सकते हैं, फिर पलट के इस तरह टॉप स्टिच लगा सकते हैं। तो पहले मैं इसको चैन को जोड़ देती हूँ इस पर दोनों तरफ, इधर भी इधर भी चैन जोड़ के लेके आती हूँ।
देखो एक तरफ मैंने इस तरह चैन जोड़ी है इसमें, ऐसा दोनों को पकड़ के सिलाई लगा दी, सीधा करेंगे तो इस तरह आ जाएगा। तो उसके बाद हम इसको इस तरह यहाँ से पकड़ते हुए इसके ऊपर एक सिलाई और लगाएंगे और ऐसे ही ये वाला कपड़ा, ये वाला कपड़ा भी इसके ऊपर जोड़ देंगे। पहले ऐसे सिलाई लगाएंगे, फिर ऐसे करके टॉप स्टिच लगा देंगे। देखो चैन लग गई है, आप देख।
अब हम इसको उल्टा बिछा लेंगे, उल्टा करके बिछा लेंगे। और हमें इसमें क्या करना है, चैन के पास से हमें नापना है इसको आठ इंच। तो अभी आप देखना, जैसे हमने इसको फिनिशिंग से बिछा दिया है तो आठ इंच का निशान लगाएंगे पहले हम, आठ इंच इधर यहाँ पे। तो जितना एक्स्ट्रा होगा उसे परली उधर की साइड कर देंगे, क्योंकि हमें ये ब्रीफ केस जैसा बनाना है बैग, इसकी चैन हमें बीच में नहीं लेनी है। तो इसके लिए हम इसको आठ आठ इंच के इस, और इस निशान पर से पकड़ कर हम इसको यहाँ पे बिल्कुल यहाँ से मोड़ेंगे, तो जो एक्स्ट्रा कपड़ा है वो परली साइड चला जाएगा। मतलब अभी हमें करना क्या है, इसके चारों कोनों पर हम छः छः इंच का निशान लगाएंगे, मतलब ब्रैकेट काटेंगे इसके छः बाई छः का एक। तो ऐसे इधर से हमने इसका छः इंच का निशान लगा लिया है और ऐसे ही हम इधर से भी इसको छः इंच ले लेंगे। तो छः इंच लंबाई, छः इंच चौड़ाई, हम इसका एक मतलब स्क्वायर काट लेंगे इसमें कोने में से, चारों कोनों में से काटना है हमें इसको ये। तो पहले हम इसके निशान लगा लेंगे चारों कोनों में इसके, छः इंच ऐसा और छः इंच ऐसे। और आपको अगर ज़्यादा मतलब चौड़ा लंबा बनाना है, अगर आपका कपड़ा ज़्यादा है तो आप ये गोलाई इसकी स्क्वायर बढ़ा सकते हैं। तो देखो सारे निशान लग गए हैं, अब हम इन्हें कट करेंगे। और मैंने बहुत अच्छे से डार्क सी पेंसिल से लगा के दिखाया है आपको ताकि समझ आए। और इसमें कोई नहीं, या तो आप एक स्क्वायर काट के और बाकी पे रख के उसके बाद निशान लगाएं, नहीं तो आप पहले सारे निशान लगा के बाद में काट सकते हैं। तो मैंने पहले इंची टेप से सारे निशान लगाए सिक्स बाई सिक्स के और कट कर दिए हैं। चाहे तो आप एक एक काट के फिर उधर रख के उसको तब काट सकते हैं, या तो पहले निशान लगा लें, जैसे आपको ठीक लगे आप वैसे कर सकते हैं। तो अब हम इनको सारों को पहले काट के तैयार कर लेते हैं, फिर आगे सिलाई करना देखते हैं।
अब हमने ये कट कर लिया। सबसे पहले हम इस पे यहाँ पे इस तरह सिलाई लगाएंगे, यहाँ पे और यहाँ पे, दोनों साइड सिलाई लगा लेंगे। तो मैं लगा के लाती हूँ, इधर भी सिलाई और इधर भी सिलाई।
ये मैंने इस पर सिलाई लगा ली है चैन वाले हिस्से पे, देख सकते हैं आप। अब ये जो इसके धागे ना निकले, इसके लिए मैं ये ऐसे पट्टी लगा के यहाँ पे इस सिलाई पे और इसको ऐसे मोड़ दूँगी तो ये सिलाई कवर हो जाएगी इसकी। देखो ये इस तरह जो मैंने सिलाई लगाई थी ना, उसको मैंने एक पट्टी लगा के इस तरह पहले पट्टी इधर रखी, यहाँ पे पट्टी रखी, ऐसे सीधी सिलाई लगाई, फिर उसको पट्टी को ऐसे मोड़ के इधर यहाँ सिलाई लगा दी, तो ये सारी सिलाई कवर हो गई है। अब कोई धागा वगैरह नहीं निकलेगा इसका। तो अभी फिर बिछा के देख लेते हैं आपको हम इसको, जैसे हमने इसकी कटिंग करी थी। तो अभी हमें क्या करना क्या है, जो हमने कटिंग करी है ना, तो हम ये कोना पकड़ेंगे, ये और ये वाला कोना इस तरह, इस पे ऐसे ऐसे सिलाई लगा देंगे सीधी। सारे कोने हमें ऐसे ही पकड़ने हैं और सिलाई लगा देनी है सब पे। समझ गए ना आप? दोबारा देख लीजिए एक बार। जैसे हमारा ये वाला कोना है, हम इसे पकड़ेंगे और इस वाले कोने को पकड़ेंगे और ऐसे पकड़ के हम इस पर सिलाई लगा देंगे, ठीक है।
और ये बन के तैयार हो गया है, मैं भी आपको दिखाती हूँ। और ये बिल्कुल बहुत सुंदर सा बनेगा। ये देखो मैंने सारी सिलाई कवर कर दी है, कहीं से भी कोई धागा नहीं दिख रहा है। चारों सिलाई पे पट्टी लगा दी है। जो इसमें से कटे थे ना स्क्वायर, वही स्क्वायर में से छोटी छोटी पट्टियाँ करके और उन पर कवर कर दिया है। देखो सीधा करने के बाद कुछ ऐसा लुक आ रहा है, ऐसे ऊपर की साइड इसकी चैन खुलेगी। तो ये अभी आपको शेप इसकी पता नहीं लगेगी, ये एक गत्ता ले लें आप, इसमें रख दें नीचे, तो आपको इसकी शेप का आइडिया हो जाएगा कि। और अभी मैं इसमें ये साइज़ का बना है कि आप इसमें साड़ियाँ भी आराम से रख सकते हैं। तो मैं अभी आपको साड़ी रख के दिखा रही हूँ कि इसमें कम से कम है आठ साड़ी आ जाएंगी आपकी, आठ से नौ आ जाएंगी। मैंने अपनी हैवी और कुछ हल्की साड़ी इसमें रख के आपको दिखाई है, तो आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल जितनी साड़ी की तय होती है ना, इक्वल बना है उतना, बिल्कुल परफेक्ट साइज है साड़ी वाला कि आप साड़ी भी इसमें स्टोर करके रख सकते हैं अपनी। जैसे भाई जो आपकी आने जाने वाली साड़ियाँ हैं उनको आप इस तरह रख के और बेड के अंदर रख सकते हैं। ये बेड में आप आराम से रख सकते हैं, जब आपको ज़रूरत हो निकाल लो, तो बिखरी हुई भी नहीं फिरेंगी। और ज़रूरी नहीं पन्नी में, बिना पन्नी के भी रख सकते हैं। तो देख सकते हैं आप कितना अच्छा सा ये एक हमारा बॉक्स बन के तैयार हो गया।
लगाना चाहते हैं हैंडल तो हैंडल भी लगा सकते हैं, इधर भी लगा सकते हैं और इधर भी लगा सकते हैं। तो हमारा ये बन के तैयार है, देख सकते हैं आप।
और आप इसको मल्टीपर्पज़ यूज कर सकते हैं। अभी मैंने आपको साड़ी रख के दिखाई, अभी मैं आपको इसमें वूलन कपड़े दिखा रख के दिखा रही हूँ। तो अभी आप देख सकते हैं इसमें कितने स्वेटर आ जाएंगे आपके। ये मैं पायल के टॉप वगैरह इसमें रख रही हूँ, तो आप देख सकते हैं अभी कम से कम है इसमें आठ दस टॉप पायल के आगे, और काफ़ी हैवी हैवी है क्योंकि वूलन के कपड़े थोड़े मोटे मोटे ही हो जाते हैं। और जैकेट वगैरह भी आप इसमें रख सकते हैं, आप कुछ भी रख लीजिए। एक तरह से आपका ये एक बॉक्स बन गया है, आप इसमें चाहे आप इसको जैसे यूज करिए। मैंने तो बनाया तो लड्डू गोपाल के कपड़ों के लिए ही है, पर ये अभी भी काफ़ी बड़ा बन गया। मैंने बड़ा इसलिए बना लिया क्योंकि कपड़ा अगर मैं इसमें से काट देती तो वो वेस्ट ही हो जाता, तो मैंने सोचा चलो बड़ा बन जाएगा, कुछ और रख लेंगे। और ये आप इस तरह छोटा बड़ा जैसा चाहे, आपके पास जैसा टुकड़ा हो, कोई पुराना सोल पड़ा हो, चादर पड़ी हो, तो आप उससे बना सकते हैं। और देखो कितने अच्छे से इसमें आपके कपड़े ऑर्गेनाइज हो गए हैं, तो आप इस तरह से बना सकते हैं। और इसमें कोई खर्चा नहीं आता है, मुश्किल से आप ये मान लीजिए कि इसमें पाँच रुपये की चैन लगी है बस, और कुछ खर्चा नहीं है इसमें। सब चीज़ घर में थी, पाँच रुपये की चैन आई है, पाँच रुपये मीटर मिलती है ये वाली चैन, एक मीटर लगी नहीं है, आधा मीटर ही लगी है लगभग। तो देख सकते हैं आप कितना अच्छा ये बन के तैयार हुआ है। और इधर से बिल्कुल गत्ता लगा है तो बिल्कुल प्लेन लग रहा है। और कोई भी चीज़ कपड़े की है तो सेप तो वो तभी लेगी जब उसमें आप कपड़े रख देंगे। तो अभी देख सकते हैं आप कितना सुंदर लग रहा है, तो आप भी बना सकते हैं। और अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ। और अब मैं जिस काम के लिए मैंने ये बनाया है वो इसमें रख देती हूँ, अपने लड्डू गोपाल जी के कपड़े, क्योंकि मैंने उन्हीं के लिए बनाया तो मैं उन्हीं के कपड़े इसमें रखूँगी। और मैं कोशिश करूँगी कि नेक्स्ट ईयर तक मैं इसको फुल भर दूँ लड्डू गोपाल के कपड़े बना बना के। ये सारे कपड़े जितने भी मैं इसमें रख रही हूँ सब मैंने बनाए हैं, एक भी मतलब ऐसा नहीं है कि वही मार्केट का हो, क्योंकि ये सब मैंने बनाया है खुद। कुछ सिलाई से है, कुछ किरोसिया से है, और चार ड्रेस मैंने इस इस साल बनाई है, ये वाली भी, इसकी वीडियो चैनल पर भी, और ये गुलाब के फूल वाली भी, ये सब मैंने बनाई है। तो देख सकते हैं कितनी सुंदर सुंदर सी ड्रेस है कान्हा जी की। और mere channel पर कान्हा जी की ड्रेस की वीडियोज भी हैं, चाहे तो आप देख सकते हैं। तो जी बस यही था आज का वीडियो। एक बार फिर से अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर देना और कमेंट करके बताना कि आपको कैसा लगा। मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ। राधे राधे, नमस्ते जी सभी को।